नमस्कार, इस समय आप Live तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के करनाल की नई अनाज मंडी से, जहां पर कल रात को जो है चोरी की वारदात को अंजाम दिया जाता है और शातिर चोर दुकान में घुसते हैं। जो ताला है उसको चाबी से खोला जाता है, क्योंकि जैसा कि जो दुकान के मालिक हैं उन्होंने बताया कि किसी भी तरीके की कोई भी तोड़फोड़ यहां पर नहीं हुई हुई है। तो यानी कि अंदाजा अभी तक यही लगाया जा रहा है, चाबी से ताले को खोलकर वे अंदर घुसते हैं। और ये दीवार आप लोग जो देख सकते हैं, यहाँ पर एक तिजोरी थी जो कि तिजोरी वे अपने साथ लेकर फरार हो गए हैं। एफ एस एल की टीम मौके पर मौजूद है, फिंगरप्रिंट्स जुटाए जा सके इसके लिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो सोल्यूशन है वो लगाया जा रहा है। Live तस्वीरें हम लोग आपको इस समय Karnal Breaking News पर दिखा रहे हैं और अपील यही रहेगी कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। चोरों के हौसले सीएम सिटी करनाल में रोजाना बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कल की ही अगर हम बात करें, पुलिस लाइन में भी जो पुलिस क्वार्टर्स हैं, जिनको अपने आप में ही काफी पोर्श इलाका माना जाता है, काफी सुरक्षित इलाका माना जाता है, वहां पर भी चार पुलिस क्वार्टर्स में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। और उसके अलावा एक और चोरी की वारदात अनाज मंडी में जो है जिसको अंजाम दिया गया, जहां पर हम लोग आपको Live तस्वीरें दिखा सकते हैं। एक तिजोरी जो कि यहां से चोर लेकर फरार हो गए हैं। ऑफिस की तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं, सभी सामान जो है यहाँ पर हिला हुआ है, क्योंकि जायज सी बात है वे छानबीन कर रहे होंगे कि क्या कुछ चोर अपने साथ लेकर जा सकते हैं। दुकान से हमारे साथ यहाँ पर जो लोग हैं वो मौजूद हैं, जो ओनर है उनके बेटे यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी हम एक बार जानना चाहेंगे, क्या कुछ बताना चाहेंगे, क्या कुछ चोर लेकर फरार हुए हैं, क्या जानकारी अभी तक मिल पाई?
जो भी था अभी जो तिजोरी रखी थी यहाँ, उसमें कैश था, जो डॉक्यूमेंट्स थे कुछ वही उठे हैं हमारे। और हमने कुछ कैमरास चेक किए हैं, वो अराउंड बारह सवा बारह के अराउंड वो लोग आए। एर्टिगा उनकी गाड़ी थी और उन्हें कम से कम एक सवा एक घंटा लगा और वो लोग पीछे से गेट की तरफ से ही ले गए। पता लगा कि शायद आगे से उन्होंने वो खोला है, लॉक खोला है और फिर वो लॉक क्रॉस करके फिर चले गए हैं।
तो कुछ शक्ल वगैरह कुछ उनकी पहचान में आ पाई थी, कपड़े कुछ पहचान में आ पाए?
अभी पहचान में अभी कुछ नहीं था, बस एक बंदा पीछे आया था, उसकी शक्ल नहीं आई, अंधेरे की वजह से कोई लाइट नहीं थी, कुछ भी नहीं था, तो उसकी शक्ल वगैरह कुछ भी नहीं दिख रही है।
डी वी आर भी साथ ले गए हैं वे अपने?
डी वी आर साथ ले गए, डी वी आर यहाँ पे लगा हुआ था, कैमराज लगे हुए थे, पर वो डी वी आर यहाँ से उठाकर ले गए हैं।
कितने लोग पता चले, कितने लोग आए थे?
अभी लोगों का कुछ भी नहीं पता लगा। जो दिखा है एक गाड़ी जो चला रहा था और एक साइड में जो आया था वो कुछ किसी और काम से, उससे पहले भी वो एक बार चक्कर मार के गया कि देखने के लिए कि कोई है या नहीं है।
तो तिजोरी में लगभग कितना कैश होगा?
तिजोरी के कैश का भी कुछ नहीं पता
तो और भी क्या क्या सामान था यहाँ?
तिजोरी के अलावा भी कुछ लेकर गए हैं अपने साथ?
नॉर्मल, और तो कुछ भी नहीं हुआ नहीं, और तिजोरी के अलावा कुछ भी नहीं है, बस एक डी वी आर गया है उसके अलावा।
तो हो सकता है कोई जान पहचान का हो, क्योंकि चाबी के साथ खोला गया है।
हाँ, वो शक है किसी पे, किसी पे नहीं है, पर हाँ ये है जान पहचान का ही होगा, क्योंकि किसी को क्या पता कि तिजोरी में पैसा होगा। तिजोरी अराउंड दो ढाई क्विंटल की थी, तो इतनी भारी को वो कोई क्यों लेके जाएगा, उसको पता था कि वो यहाँ था, इस वजह से वो उठा के लेके चले गए।
आपका नाम?
कुछ और भी कुछ भी नहीं हटाया गया है। मैं ब्रिज मैं हर्षल गर्ग, मेरे पापा का नाम है ब्रिजलाल गर्ग, ये हमारी शॉप।
तो आप देख सकते हैं हमारे साथ यहाँ पर जो दुकान के मालिक हैं उनके बेटे भी मौजूद थे और जैसा कि उन्होंने बताया और आरोप भी हालांकि यही लगते हुए नजर आ रहे हैं कि कोई जान पहचान का भी शख्स हो सकता है, क्योंकि केवल एक तिजोरी जो कि यहाँ पर पड़ी थी और उसके अलावा एक डी वी आर जो कि यहाँ सामने लगा हुआ था, उसके अलावा ना ही दुकान में किसी और चीजों को छेड़ा गया और ना ही कुछ और वे लेकर फरार हुए हैं। हालांकि सीएम सिटी करनाल में रोजाना चोरी की वारदातें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। कहीं ना कहीं प्रशासन को भी इस तरफ ध्यान देने की जरूरत है, लेकिन इसके अलावा भी कल की ही अगर हम बात करें और भी जगहों पर चोरी की वारदातों को अंजाम दिया गया। पुलिस लाइन, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, पोर्श इलाका माना जाता है। वे पुलिस जो कि आम जनता के जान माल का ध्यान जरूर रखते हैं और उन्हीं की क्वार्टर्स में, चार पुलिस क्वार्टर्स में कल रात को चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था। और नई अनाज मंडी से हम लोग आपको लाइव तस्वीरें दिखा रहे हैं। पेस्टीसाइड की जो है ये दुकान है जहां पर एक तिजोरी लेकर चोर फरार हो गए। कितना उसमें कैश था, क्या कुछ उसके अंदर डॉक्यूमेंट्स थे, इसके बारे में अभी तक पता नहीं लग पाया है। एफ एस एल की टीम मौके पर मौजूद है, फिंगरप्रिंट्स जो है वो जुटाने के प्रयास किए जा रहे हैं। आप लोग लगातार ये लाइव तस्वीरें Karnal Breaking News पर देख रहे हैं। पुलिस की टीम भी बाहर मौके पर मौजूद है, उनसे भी हम लोग बातचीत करेंगे। जो दुकान के मालिक हैं उनसे भी एक बार हम लोग बातचीत करेंगे। एक बार मैं आपको पीछे की तस्वीरें दिखाना चाहूंगी जहां से चोर बाहर निकले हैं, यानी कि जैसा कि हमें जो दुकान के मालिक हैं उन्होंने बताया कि फ्रंट गेट से ताले की चाबी जो उनके पास थी उसको खोलकर वे आते हैं। एक से डेढ़ घंटा उनको लगता है इस तिजोरी को उठाने में, लेकर जाने में, और उसके बाद इस दरवाजे से वे बाहर निकल जाते हैं। अर्टिगा गाड़ी पर वे आए थे, हालांकि उसके अलावा कोई पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। किसी भी तरीके से कपड़े जो है वो नहीं पहचान हो पाए हैं। कुछ और लोग हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानना चाहेंगे। जी सर, क्या कुछ जानकारी देना चाहेंगे पूरी वारदात के बारे में?
जी मैं यहाँ पर अकाउंटेंट हूँ। मैं सुबह आया तो मैंने लॉक खोला यहाँ पर, तो यहाँ आते मैंने देखा कि यहाँ यहाँ पर फट्टे पड़े हुए थे हमारे दो, वो एक फट्टा गायब मिला मेरे को। मैंने सर को फ़ोन मिलाया, बोला सर आप मेरे जाने के बाद शॉप पे आए थे क्या? उन्होंने कहा नहीं अरुण मैं तो नहीं आया बाद में। वो सर जी ऐसे ऐसे बात है। तो सर ने बताया बेटा और चेक कर दुकान के अंदर क्या क्या गायब है। तो मैं ऑफिस में गया, वहाँ तिजोरी गायब मिली जी मेरे को। फिर मैंने कैमरे की तरफ देखा, कैमरे सब लगे हुए थे। मैंने देखा D V R D V R गायब था। फिर पीछे आके देखा जी गेट खुला हुआ था, यहाँ पर फट्टा यहाँ पड़ा हुआ था। तो मैंने सर को फ़ोन किया तो सर फिर अचानक आ गए यहाँ पर। ये नहीं वो सर को नहीं पता क्या, मैं सभी बिलिंग बिलिंग करता हूँ अभी तो, अभी न्यू ज्वाइनिंग है मेरी, अभी बिलिंग विलिंग करता हूँ, बाकी सर देखते हैं हिसाब किताब सभी, ये उनको सर को पता है कैश वगैरह का।
तो तिजोरी में कैश वगैरह का कुछ पता लग पाया? क्योंकि आप अकाउंट्स देखते हैं तो आपको अंदाजा होगा इसके बारे में। डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी थे कोई तिजोरी के अंदर?
हाँ थे थोड़े बहुत थे, ये लगा लो, वो तो नाम मात्र, वैसे मेन कैश कैश ही था उसमें। हाँ
किस चीज़ की दुकान है ये, कहाँ पर?
पेस्टीसाइड की पाँच सौ बाईस मंडी में, अनाज मंडी में।
तो कोई पहचान सी सी टी वी कैमरा footage में कुछ दिखा है कोई?
नहीं डी वी आर ही ले गए उठा के। अरुण नाम है मेरा।
तो ये आपने देखा, हमारे साथ यहाँ पर जो दुकान के अकाउंटेंट हैं वे भी मौजूद थे। आप लोग देख सकते हैं ये फट्टा, जैसा कि हमें अभी सर ने बताया कि इसकी मदद से जो है तिजोरी को बाहर लेकर जाया गया, क्योंकि जैसा कि पहले हम लोगों ने जब इस दुकान के जो मालिक है उनसे बातचीत की और उन्होंने भी बताया कि क्योंकि तिजोरी काफी ज्यादा भारी थी तो जायज सी बात है दो से तीन लोग उसे उठाने में सक्षम नहीं हो पा रहे होंगे और इसी के चलते इस फट्टे का प्रयोग किया गया और इस दरवाजे के रास्ते से वे बाहर चले गए। अर्टिगा गाड़ी, जो अभी तक जानकारी यहाँ पर हमें लोगों द्वारा दी गई, दो से तीन लोग, क्योंकि एक शख्स गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे, एक को सी सी टी वी कैमरा footage में बाहर जाते हुए देखा, तो अंदाजा यही लगाया जा रहा है कि दो से तीन लोग जो हैं वे आए थे और इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है, जिसमें कि पेस्टिसाइड्स की दुकान जो कि नई अनाज मंडी में स्थित है, वहां से एक तिजोरी लेकर चोर फरार हो गए हैं। लगातार फिंगरप्रिंट्स जो है उन्हें जुटाने का प्रयास किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द चोरों को पकड़ा भी जा सके। Live तस्वीरें इस समय आप लोग Karnal Breaking News पर देख रहे हैं और आप लोगों से बार बार यही अपील है कि इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर कीजिएगा। जिस तरीके से चोरी की वारदातें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, उन पर रोक लगाना, उन पर थामी लगाना काफी ज्यादा जरूरी है। कहीं ना कहीं आ, अगर इस तरीके से वारदातें बढ़ती रही तो कई सवाल जो है वो सुरक्षा पर, प्रशासनिक अधिकारियों पर भी जरूर उमड़ते हैं, क्योंकि इसके अलावा भी कई चोरी की वारदातों को कल रात को अंजाम दिया गया और वही उनमें से एक चोरी की वारदात जो कि अनाज मंडी में जिसको अंजाम दिया गया था, वहां से हम लोग आपको Live तस्वीरें लगातार दिखा रहे हैं। तिजोरी में कितना कैश था ये अभी तक पता नहीं लग पाया है, क्योंकि जैसा कि दुकान के मालिकों का कहना है कि रोजाना जो सेल है वो जो होती थी उसकी अभी तक कोई ट्रैक पर्टिकुलरली नहीं था, तो एग्जैक्ट कैश के बारे में पता नहीं लग पाया है। लेकिन पूरी तिजोरी और जो डी वी आर है जिसमें कि सी सी टी वी कैमरा की फुटेज कैद होनी थी, वे दोनों चीजें चोर लेकर फरार हो गए हैं। पुलिस की टीम यहां पर मौके पर मौजूद है और जो भी कार्रवाई है वो लगातार यहां पर की जा रही है। हमारी एक बार फिर से आप लोगों से अपील, कुछ और तस्वीरों के लिए Karnal Breaking News के साथ जुड़े रहिए और इन तस्वीरों को शेयर जरूर कीजिए।
तो इस वक्त आप Live तस्वीरें देख रहे हैं नई अनाज मंडी से, जहां पर हमने आपको बताया कि रात को जो है चोरी हुई है और केमिकल्स की जो है ये फैक्ट्री है, ये शॉप है। यहाँ पर रात को दो से दो से तीन जो है चोर आते हैं, जो जिनको कि सी सी टी वी फुटेज में कैद देखा जा रहा है। गाड़ी का जो है अंदाज़ा लगाया जा रहा है, अर्टिगा है और इस वक्त जो है पुलिस की टीम मौके पर मौजूद है। आप Live तस्वीरों में देख सकते हैं कि फिंगरप्रिंट्स जो कि चोरों के होंगे उनको जो है यहाँ पर बरामद किया जा रहा है। पूरी पुलिस की टीम मौके पर मौजूद है। जो उनको ओनर है उनसे भी बातचीत करी गई, उनका बताया उन्होंने जो है यही बताया है कि कोई भी जो दरवाज़ा या दीवारें जो हैं टूटी नहीं हुई हैं, ताला खोला गया है और अंदर से सेफ जो है वो उनकी लेकर जाई गई है। सेफ में क्या कुछ कैश कैश और डॉक्यूमेंट्स हैं उसके बारे में भी अभी पूरी तरह से जानकारी नहीं मिली है। आपसे अपील यही रहेगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। किस तरह से इस वक्त जो है पुलिस की टीम फिंगरप्रिंट्स को बरामद करने का प्रयास कर रही है। केमिकल लगाया जा रहा है ताकि सभी जगह से जहाँ जहाँ पर चोरों के हाथ लगे हों उनके फिंगरप्रिंट्स जो है उनको निकाला जा सके। अपील बार बार यही रहेगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। किस तरह से देर रात जो है इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया जाता है।
इस वक्त हमारे साथ फैक्ट्री से ओनर मौजूद है। सर, क्या बताना चाहेंगे, आपको किस तरह से पता चला कि चोरी हुई है?
मैडम ऐसा है, रात जैसे साढ़े पाँच छः बजे, पाँच साढ़े पाँच बजे बंद करके अकाउंटेंट चले गए, हम चले गए। तो सुबह साढ़े नौ बजे करीब अकाउंटेंट हमारा आया, तो यहाँ पे दो फट्टे रखे थे यहाँ पे अंदर। तो वो लाकर मेरे को भी, भाई आप आए थे क्या बाद में कि एक फट्टा गुम है यहाँ से, है नहीं। तो मैंने कहा मैं तो आया नहीं, मैं तो ऐसा कर फट्टा तो कौन ले जाने से रहा यहाँ से, मैं तो एक बार ऑफिस तो देख। तो ऑफिस देखा जिनको आया तो तिजोरी नहीं है। जैसे मेरे को पता लगा मैं तो फिर अपना गाड़ी उठाई भाग के लेके आ गया यहाँ पे। तो मैंने देखा फिर सारा यहाँ पे।
तो सर, अब सी सी टी वी में क्या कुछ?
सी सी टी वी मैडम हमारे जो डी वी आर थी वो लेके चले गए हैं, वो उखाड़ ली यहाँ से। फिर पीछे वाले ने सी सी टी वी से देखी हमने फुटेज, उसमें लगभग कोई बारह सवा बारह बजे करीब Ertica गाड़ी आ रही है और फिर वो एक सवा एक बजे के लगभग चली गई है।
और सर, सेफ में कैश आपका कितना था तिजोरी?
मैडम अभी कोई पता नहीं सेफ क्यों क्या था अभी, क्यों न तो है नहीं, सेल्स फुल होती रहती है, पता नहीं लगता, बैंक में इकट्ठे जमा करा देते हैं बैंक में पैसे।
तो सर, अब पुलिस को जानकारी दी हुई है, पुलिस मौके पर है।
देखो ये हाँ पुलिस आई थी मौके पे, अब आएगी दोबारा आती है फिर।
क्या नाम आपका सर?
मेरा नाम बृजलाल गर्ग है।
तो जैसा कि सर ने बताया किस तरह से देर रात अराउंड सवा बारह के आसपास उन्होंने देखा, जो कि पीछे से जो कि कैमरास लगे हुए हैं उसमें देखा गया, सी सी टी वी को देखा गया कि किस तरह से एक गाड़ी आती है और वहां से चली जाती है। हालांकि अंदर के जो भी सी सी टी वी कैमरास हैं उनकी डी वी आर भी मौके पर मौजूद नहीं है, क्योंकि चोर जो है वो लेकर फरार हो चुके हैं। कमाल की बात जो है यहाँ पर देखने वाली ये ज़रूर है कि कि जो भी और सारी जो चीज़ें आसपास थी चोर वो लेकर जो है नहीं फरार हुए हैं। कोई भी दीवार या कुछ भी चीज़ को तोड़ा नहीं गया है, ताले को तोड़ा नहीं गया है, चाबी से ताला खोला गया है, जिसके बाद कहीं ना कहीं ये शक ज़रूर जा रहा है कि ये जो चोरी करी गई है ये कुछ उन्हीं लोगों द्वारा करी गई है जिनके पास ताले की जो है चाबी मौजूद थी। इस वक्त आप Live तस्वीरों में देख रहे हैं जो भी फिंगरप्रिंट्स हैं उनको यहाँ से ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है। पुलिस की टीम मौके पर मौजूद है। लगातार चोरी की वारदातों की अगर हम बात करें तो चोरी की वारदातों को अंजाम देने वाले लोगों का जो हौसला है लगातार बुलंद होता हुआ नजर आ रहा है। करनाल शहर में कई बार जो है चोरी देखने को मिलती है। आज भी हम आपको जो तस्वीरें दिखा रहे हैं, कल देर रात अराउंड साढ़े बारह के आसपास जो है ये चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। तकरीबन तकरीबन पाँच बजे जो है ये दुकान बंद भी कर दी गई थी, ये फैक्ट्री बंद कर दी गई थी, जिसके बाद सुबह जो है साढ़े नौ के अराउंड इनका जो अकाउंटेंट है वो मौके पर मौजूद होता है। जो अकाउंटेंट है वो मौके पर आते हैं और उनके द्वारा देखा जाता है कि ये जो फट्टा यहाँ पे मौजूद है इनमें से एक फट्टा गायब था और जो है ये फट्टा हिला हुआ था, जिसके बाद अकाउंटेंट द्वारा ओनर से पूछा गया कि क्या वह दुकान के बंद होने के बाद दुकान में आए थे, तो ओनर ने जिसका मना करने के बाद अंदर की सेफ जो है, अंदर मतलब ऑफिस की जो है ऑफिस को चेक करने का प्रयास किया और वहां से उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि जो ऑफिस के अंदर तिजोरी पड़ी थी वह मौके पर नहीं थी, तिजोरी गायब थी। जिसके बाद पुलिस की टीम को इन्फॉर्म किया गया, पुलिस की टीम मौके पर पहुंची है। सी सी टी वी फुटेज जो है अंदर के कैमरेज की वो नहीं बरामद हो पाई है क्योंकि चोर जो है डी वी आर को लेकर गायब हो चुके हैं। और साथ ही साथ जो पीछे से सी सी टी वी फुटेज थी उसको चेक किया गया, उसको खंगाला गया, जिसके ये पता चला कि चोर जो है अर्टिगा गाड़ी में आए थे, तीन से चार लोग मौजूद थे और किस तरह से यहाँ से तिजोरी लेकर जा चुके हैं। ताले जो हैं उन्होंने तोड़े नहीं बल्कि चाबी से खोले थे और उसी तरह पूरी तरह से लॉक करके गए थे। आप सभी से अपील रहेगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। चोरों चोरों का हौसला जो है वो बुलंद होता हुआ नजर आ रहा है। प्रशासन से भी यही अपील रहेगी कि चोरों को जल्दी से जल्दी ढूंढने का प्रयास किया जाए। इस वक्त जो है पुलिस की टीम मौके पर मौजूद है। लगातार जो है चोरों के फिंगरप्रिंट्स को ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है, केमिकल लगाया जा रहा है ऑफिस के अंदर, ऑफिस के बाहर, और जिन जिन चीज़ों पर अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि चोरों का हाथ लगा होगा, क्योंकि पीछे का दरवाज़ा भी हालांकि खुला हुआ है, चोर आगे से आए और पीछे से निकल गए। अंदर पूरा कोई भी ताला जो है नहीं तोड़ा गया, कोई भी दीवार नहीं तोड़ी गई, चाबी लगाकर ताला खोला गया और वहीं चाबी से बंद कर दिया गया। कितना आप सोच सकते हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या कुछ चोरी जो है यहाँ पर और भी ज़्यादा चोरी हो सकती थी, पर फिलहाल जो है तिजोरी लेकर गए। क्या चोरों को अंदाज़ा था कि तिजोरी के अंदर ही जो है सारा कैश हो? हालांकि फ़िलहाल जो है ओनर का कहना यही है कि अभी कैश कितना है उसका अंदाज़ा नहीं है। तो आप लोगों से अपील यही रहेगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। हमने आपको Live तस्वीरें दिखाई नई अनाज मंडी से, जहाँ पर ये पेस्टिसाइड्स की दुकान है और यहाँ पर जो है कल देर रात दुकान के बंद होने के बाद जो है तकरीबन साढ़े बारह बजे चोरी की वारदात को अंजाम दिया जाता है। चोरों का हौसला लगातार बुलंद होता हुआ नजर आ रहा है। कल रात में जो है पुलिस हेडक्वार्टर्स में भी चोरी की गई और वहीं रात साढ़े बारह बजे इस केमिकल शॉप में भी चोरी की गई। तस्वीरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। पुलिस फिलहाल जो है छानबीन करते हुए नजर आ रही है। अपील ये रहेगी आप लोगों से कि चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और आगे की खबरें देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Vibhuti Bharti, Karnal breaking news, Karnal.